इतनी चरस बो दी इन लोगों ने कि Ravish Kumar जी को भी बचाव में उतरना पड़ा। इसमें वो पहले ही केरल के मॉडल को सबसे अच्छा बता चुके थे।
केरल ने संक्रमण को थामे रखा। क्यों नहीं केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन को कोविड 19 से होने वाली लड़ाई का कप्तान बना दिया जाता है।
इनके चेले भी लगातार बता रहे थे कि केरल देश से ढाई तीन किलोमीटर आगे चला गया।
मैं आपको रूबरू कराने जा रहा हूं Kerala Model से। क्या आप जानते हैं कि केरल इस वक्त देश से दो कदम आगे चल रहा है? वो अभी से इस बात की प्लानिंग कर रहे हैं कि लॉकडाउन किस तरह से हटाया जाए।
ये बात और है कि किसी ने चेक नहीं किया, केरल तीन किलोमीटर आगे जाकर लोटा लेकर बैठ गया। इतना हगा है कि लोटे का पानी खत्म हो गया और पत्ते के नाम पर बस खजूर और नागफनी दिख रहा है। न पोछते बन रहा है न छोड़ते हुए। उनको लगा कि ये चोटी लंगोटे वाले हिंदुओं की सरकार कर ही क्या लेगी। ऐसा नैरेटिव फेंक के मारेंगे कि मोदी जी खुद ट्वीट करेंगे कि व्यक्ति की स्वतंत्रता सिर्फ वामी कामी इस्लामी भाइयों और सेस्की वामपंथनों के लिए होगी, जनेऊधारी लोग और हिंदुओं के हितैषी जाएं बूट लाद। ठीक है कि अमित शाह ने मुख्यमंत्रियों से बात की, लेकिन जब रवीश को फोन नहीं किया तो क्या फायदा? क्या देश का गृह मंत्री इतना व्यस्त रहता है कि रवीश जी को एक बार फोन नहीं कर सकता कि सर स्थिति नियंत्रण में है, अगर आपने शाम का स्क्रिप्ट लिख लिया है तो अपडेट कर लीजिएगा, कि पत्नी योग के वीडियो बना रही है तो मैं भोग के बनाऊंगा। वैसे भी पुराने लोगों ने भी कहा है कि जीवन में आहार, मैथुन और निद्रा आवश्यक है। उन्होंने इस क्रूर समाज के तानों के भय से यह कार्य किया और फंस गए। वही समाज आज इन पर हंस रहा है। यह बताता है कि जब आप गिरे और मुरझाए हुए हों तो कोई नहीं पूछता, अगर आप तने रहेंगे तो लोग आपको भाव देंगे। ये बात राज भाई से ज़्यादा और कौन समझ सकता है। वहीं Rahul Gandhi की अगर बात की जाए तो उम्र किसी और पर चढ़ने की और आप ट्रैक्टर पर चढ़ रहे हो तो जनता का इंटरेस्ट जो है जाता रहता है। Rahul Gandhi जी पिछले कई बार से ट्रैक्टर पर चढ़ते हुए पाए गए। इस बार गद्दा नहीं दिखा। कुछ मस्करों ने पूछा कि पिछली बार कोई दर्द था क्या जो इस बार चला गया, लेकिन भाजपा वाले इस इंतजार में है कि ये लोग खुद को एक्सपोज कर देंगे अजीत जी। अरे भाई हो गए एक्सपोज, भगाओ इनको यहाँ से जो हर दिन करोड़ों का व्यापारिक नुकसान करवा रहे हैं और तुम्हारी सरकार, तुम्हारी पुलिस, तुम्हारा न्यायालय मुंह ठोकवा जैसे मुंह बिदोर के दांत चियार के देख रहा है। सुअर से भी बुरी शक्ल लेकर पैदा हुए बादशाह को आप कितना भी माइकल एंजेलो का डेविड बनाकर दिखाइए, वो रहेगा वही एक रेगिस्तानी सभ्यता की दोगली पैदाइश जो कुरूप और बर्बर था। नमस्कार, मैं अजीत और आप देख रहे हैं Do Politics. कोरोना के दौर में भारत अकेला देश है जो मॉडलों पे चर्चा कर रहा है। ऊपर से बत्तीस नीचे का छत्तीस वाला मॉडल नहीं, बात कर रहा हूं Kerala Model की, जिस पर भारत के कई विद्वान और विदुषियों ने पुस्तकें आख्यान तो लोकार्पित किए ही, पिनाराई विजयन के लिए भी यूनेस्को से बेस्ट सीएम के लिए लगभग नामित करवा दिया था। वो तो बीच में श्री उद्धव ठाकरे आ गए, जो कि अब उद्धव साहेब ठाकरे हो गए। फिर वामपंथी चिरकुटों ने कहा कि दोनों को बेस्ट सीएम दे दो क्योंकि इनके यहाँ कोरोना की दूसरी लहर आई ही नहीं। शर्तें लागू वाले छोटे स्टार को मैग्नीफाइंग ग्लास से जब देखा गया तो पता चला कि दोनों ही ब्रोज ने पहली लहर को खत्म ही होने नहीं दिया था।
Kerala Model की खासियत यह रही है कि उन्होंने सबसे पहला मॉडल कोरोना को दिया था। देश के पहले तीन केस केरल से ही आए थे। उन तीनों को नियंत्रित करते ही केरल एक मॉडल बन गया। केरल जिंदाबाद हो गया और उसके बाद कोरोना का एक भी केस केरल में आया ही नहीं, ऐसा कहा जाता है। यह मॉडल किसी आंकड़े या तर्क से परे सिर्फ एक वामपंथी सरकार की तरफ से आने के कारण सुपर मॉडल बनकर उभरा। इस मॉडल की खासियत यह है कि इसकी साइज लगातार बढ़ती जा रही है। देश में कोरोना नियंत्रण में आ गया, दूसरी लहर आकर चली गई, लेकिन सेकुलर और कूढ़ मगज सरकार ने देश भर के कुल कोरोना संक्रमितों की संख्या में तेरा भाई यूटी के साथ मिलके लगभग आधी संख्या देने का विलक्षण कीर्तिमान बनाया है। फिर Bakrid आ गई और फिर पिनराई विजयन ने कहा कि तीन दिन तक सब कुछ खुलेगा ताकि शांति प्रिय लोग तबलीगी जमातियों की पहली लहर में दिए गए योगदान के बाद देश को कुछ खास जो नहीं दे पाए थे, अतः अल्पसंख्यक कोटा का इस्तेमाल हुआ और Bakrid में दुकानदारी शुरू कर दी गई। जब Bakrid की दुकानदारी बंद थी तो केरल के दिन के आठ नौ हजार कोरोना रोगी आ रहे थे। जब खोल दी गई तो वो सीधे सत्रह अठारह हजार से चलते हुए आज की तारीख में बाईस तेईस हजार पर पहुंचे हैं, जो कि भारत की कुल संक्रमित संख्या का आधा है। कुछ लोग परेशान हैं कि तीन प्रतिशत जनसंख्या वाले राज्य में पचास प्रतिशत मामले आ रहे हैं। आप लोग देखिए कि केरल वालों से कितने जलते हैं बाहर के लोग। वहां के लोग जब आईसिस जाते हैं और ऐसी विदेशी कंपनी में कैंपस सिलेक्शन पाते हैं तो कोई चर्चा नहीं होती। क्या वो लोग बाहर जाकर भारत के संसाधनों पर पड़ रहे बोझ को हल्का नहीं कर रहे? क्या फॉरेक्स रिजर्व में पैसे नहीं आते? केरल के लोग पढ़े लिखे हैं, वहाँ सब कुछ सिस्टम से हो रहा है। हलाल सोसाइटी बन रही है, टॉयलेट तक को ऐसे बनाया जा रहा है कि चाहे अफगान जलेबी हो या माशूक फरेबी, कोई भी पवित्र स्थल की सीध में नहीं आना चाहिए। केरल के लोगों को ऐसे दिखाया जा रहा है कि बहुत बड़ा अपराध हो गया। आप लोग Supreme Court ज्यादा ज्ञानी नहीं है ना, है? उन्होंने कितना परिश्रम किया, कितने लगन से पढ़ाई की होगी, तब जाकर जज बने। जब आप Supreme Court के जज बन जाते हैं तब आप संविधान से ऊपर की चीज हो जाते हैं। तब आपकी आंखों में जो घोड़े का बाल घुसता है वो आपको बताता है कि सावन में उत्तर प्रदेश में जहां कोरोना के दैनिक मामलों की संख्या सौ और पचास जा रही है, वहां Kawar Yatra करवाना बिल्कुल ही अनुचित कार्य है। आप यह लिख सकते हैं कि ये आपराधिक कृत्य, क्रिमिनल, ये हम होने नहीं देंगे। लेकिन हाँ, जिस राज्य में दिन के आठ नौ हजार मामले आ रहे हों, वहां जज साहब के मुंह में बकार उससे मुंह से नहीं निकल पाता। मासाचुसेट्स तकनीकी संस्थान में प्रकाशित एक शोध में कहा गया है कि उन्होंने मुंह में कुछ ले रखा था और कंठ तक पहुंच रही थी वो वस्तु। किसी ने कहा कि आइसक्रीम भी लगा रखा था तो ब्रेन फ्रीज हो गया और बोल नहीं पाए। एक कनपुरिया आदमी ने पूछा कि सेकुलरिज्म का कीड़ा तो अमूमन स्थान विशेष से घुसकर कुलबुलाता है, जज साहब ने मुंह में क्यों ले लिया? लेकिन वो सच्ची बात जो है वो यह है कि जज साहब ने साइंटिफिक टेम्परामेंट दिखाते हुए जहां पहले ही फैला हुआ है कोरोना, वहां प्रतिबंध क्यों लगाना? ये तो कविता हो गई। प्रतिबंध तो वहां लगाइए जहां नहीं फैला है।
आगे Supreme Court के एक दूसरे जज साहब ने एक अन्य मामले में कहा कि जो भी चीज नियंत्रित की जा सकती है उसे नियंत्रण में ले आना चाहिए। Whatever can be control should be control. मतलब हिंदू अगर कोर्ट की हर बात मान लेता है तो उसके दही हांडी की ऊंचाई से लेकर जलीकट्टू, दिवाली, होली, गणेश चतुर्थी, Kawar Yatra, रामनवमी, दुर्गा पूजा से लेकर सबरीमला तक सब पर ज्ञान और आदेश देते रहो। लेकिन बाकी लोग तो आपको अंग विशेष के अग्रभाग पर लेकर नाचते हैं, तो उनके लिए तो कोई आदेश दे नहीं सकते। इसलिए कहता हूं कि जीवन में पढ़ लिख लीजिए, तभी तो ऐसे निर्णय ले और दे पाएंगे कि Bakrid की भीड़ सही है, Kawar Yatra गलत है। खैर, Kerala Model पर भाजपा समर्थक इतने उतावले हो गए कि सबसे पूछने लगे कि अब कोई Kerala Model पर क्यों नहीं बोल रहा। इतनी चरस बो दी इन लोगों ने कि Ravish Kumar जी को भी बचाव में उतरना पड़ा। रवीश जी इन सब छोटे मुद्दे पे नहीं बोलते हैं, ये उनके स्टेटस को सूट नहीं करता है। इसमें वो पहले ही केरल के मॉडल को सबसे अच्छा बता चुके थे।
केरल ने संक्रमण को थामे रखा। 30 जनवरी से लेकर 12 मई तक केरल ने अच्छा प्रदर्शन किया है। क्यों नहीं केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन को कोविड 19 से होने वाली लड़ाई का कप्तान बना दिया जाता है।
इनके चेले भी लगातार बता रहे थे कि केरल देश से ढाई तीन किलोमीटर आगे चला गया।
मैं आपको रूबरू कराने जा रहा हूं Kerala Model से। क्या आप जानते हैं कि केरल इस वक्त देश से दो कदम आगे चल रहा है? वो अभी से इस बात की प्लानिंग कर रहे हैं कि लॉकडाउन किस तरह से हटाया जाए, और उसके लिए इस शख्स पिनराई विजयन ने इस बात की घोषणा की है कि अगर लॉकडाउन खत्म किया जाएगा तो किन तीन चरणों के अंतर्गत खत्म किया जाएगा।
ये बात और है कि किसी ने चेक नहीं किया, केरल तीन किलोमीटर आगे जाकर लोटा लेकर बैठ गया, इतना हगा है कि लोटे का पानी खत्म हो गया और पत्ते के नाम पर बस खजूर और नागफनी दिख रहा है। न पोंछते बन रहा है न छोड़ते हुए। रवीश जी यहाँ से टिश्यू पेपर लेकर निकले कि विजयन भाई की मदद कर दें, लेकिन आदत से मजबूर आदमी उसी पेपर पर फेसबुक पोस्ट लिखने बैठ गया। डेढ़ साल से ये आदमी घर से बाहर नहीं निकला, फेक न्यूज और हर दूसरे दिन ये सब बांटता रहता है। और उसे केरल के मॉडल पर प्रश्न पूछा गया तो पूछ रहा है कि उसके घर के नाले पे उगे पुदीने का रंग हल्का हो गया, उस पर IT cell चुप क्यों है? रवीश जी, IT cell का काम प्राइम टाइम में बकैती करके पतंजलि के विज्ञापन लेके बाबा रामदेव को गरियाने का नहीं है। IT cell वाले मीडिया के स्तंभ नहीं है, ना ही उन्होंने किसी मॉडल के साइज पर जो है बुक लिखी थी। जिस दूसरी लहर के नरसंहार पर आप बात कर रहे हैं, उस समय भी दुर्भाग्य से आपके दो bestest CM of Akash Ganga galaxy सबसे ज्यादा लाशें ढो रहे थे। सवाल तो आपने बंगाल के नरसंहार पर ही नहीं किया, जो वाकई नरसंहार था। रवीश के लिए कांग्रेस के आपातकाल को छोड़कर हर साल आपातकाल है, वास्तविक फांसीवादी ममता को छोड़कर बाकी हर नेता फांसीवादी है, और पेड़ों से लटकती लाशों तथा चाकू से गोदे हुए नरसंहारों के बंगाल को छोड़कर महामारी में मृत्यु भी नरसंहार है जो भाजपा वाले कर रहे हैं। जीवन जब लानतें भेजने में बीतती है ना, तो बंदूक और गोली दिखती है, लेकिन चलाने वाले की पहचान आउट ऑफ फोकस हो जाती है।
रवीश, तुम उतना ही जानो जितनी तुम्हारी औकात है, तुम उतना ही बोलो जितना तुम्हारे लंपट फॉलोअर्स डिफेंड कर सके। रवीश, तुम एक ट्रोल से इंच भर भी ज्यादा कुछ नहीं हो, क्योंकि तुम्हारी व्यवस्था यह है कि तुमसे Kerala Model पर प्रश्न किया जाता है, तुम पेगासस और पेट्रोल पे बोलने लगते हो। यह वही आवारा बच्चा है जो बाप के हाथ में रिपोर्ट कार्ड देकर उसके यह पूछने पर कि वो फेल क्यों हुआ, यह उत्तर देता है कि अरे बगल वाले अंकल का भी बेटा फेल हो गया, दूसरे मोहल्ले का भी लड़का फेल हो गया है। खैर, आप लोग लगातार इस पर प्रश्न करते रहिए ताकि देश के बहरे जज, गूंगे वामपंथी और डिजिटल अंधे योद्धा यह सुन, बोल और देख सके कि केरल ने तीसरी लहर के लिए उसी तरह एक सुपर स्प्रेडर तैयार किया है जैसे तबलीगी जमातियों ने पहली लहर में किया था। इस बार तो ये Kawar Yatra पर भी नहीं बोल सकते क्योंकि वो तो पहले ही बंद करवा दी गई। आपको इनके मजहब के साथ, इन राज्यों के साथ कोरोना के सुपर स्प्रेडर को इतनी बार बोलना चाहिए कि हर जगह तीसरी लहर बोलने पर Bakrid में दुकानों का खुलना केरल राज्य और वहां के सीएम विजयन का नाम। वहीं दूसरी खबर में बॉलीवुड के लिब्रांडू ब्रीड बेगैरत नचनिया समूह रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क 2014 की कोर कमेटी के सदस्य अनुराग कश्यप ने बताया कि सरकार के आईबी मंत्रालय द्वारा Netflix को नोटिस भेजने का मतलब यह है कि दिस इज द एंड. जो व्यक्ति कांग्रेस के सरकारों में अपने 5 फिल्मों पर आंशिक या पूर्ण प्रतिबंध पर डॉक्टर के हाथों में अंडकोश थमाकर भी खांस तक न पाया हो, वो 2014 के बाद से अपनी वैचारिक कब्जियत को जब तब एनेमा से बाहर निकलवाकर यह कह देता है कि भैया बस, अब तो भाजपा सब खत्म कर रही है। नए आईटी कानूनों के प्रावधान के अनुसार अगर किसी भी प्लेटफॉर्म पर कोई आपत्तिजनक चीज़ दिखाई जाती है तो उस पर 24 घंटे के अंदर शिकायत दर्ज होनी चाहिए और शीघ्रातिशीघ्र सुनवाई होनी चाहिए। अभी तक Netflix हो या अमेजॉन प्राइम, सारे लोग विशुद्ध हिंदू फोबिया, हिंदू घृणा बांट रहे थे। पाताल लोक में कान पर जनेऊ रखकर व्यभिचार करने वाले ब्राह्मण की छवि हो या फिर मंदिर में मांस खाने का दृश्य, कुतिया का नाम पतिव्रता सावित्री के नाम पर रखना हो या फिर हर तीसरे वेब सीरीज में हिंदू स्त्री का अपने ससुर से अवैध संबंध बनाना, चाहे लीला में हिंदू टेरर स्टेट आर्यावर्त को दिखाना हो या फिर हिंदू देवी देवता को गाली या उपहास का पात्र बनाना, ये सारे प्लेटफॉर्म सेक्स, गाली और हिंदू घृणा का कॉकटेल परोस रहे थे और किसी भी प्रकार की कार्रवाई इनके ऊपर नहीं होती थी। इस सरकार ने सबसे पहले इन सारे ओटीटी प्लेटफॉर्म्स को कहा कि वह स्वतः ही सेल्फ रेगुलेट करें और अपने लिए कोड ऑफ कंडक्ट तय कर लें। लेकिन पतित खंती लोग मानते थोड़े हैं, उनको लगा कि ये चोटी लंगोटे वाले हिंदुओं की सरकार कर ही क्या लेगी। ऐसा नैरेटिव फेंक के मारेंगे कि मोदी जी खुद ट्वीट करेंगे कि व्यक्ति की स्वतंत्रता सिर्फ वामी कामी इस्लामी भाइयों और सेस की वामपंथनों के लिए होगी, जनेऊधारी लोग और हिंदुओं के हितैषी जाएं बूट लादने। लेकिन मोदी सरकार ने मंत्री बदलकर इरादे स्पष्ट कर दिए कि ब्रो खेला होबे और तुम्हारी स्थान विशेषिया तोड़ी देबो। तब अनुराग भाई कश्यप को याद आया कि ऐसा क्या जहरीला लिखा जाए कि उनके मोटे फ्रेम वाले बिना नहाए हुए वामपंथी लुक को बुद्धिजीवी वाला फील दे दे। उन्होंने लिखा, तो ये शुरू हो गया है, Netflix को Ghost Stories के लिए शिकायत आई है, यही अंत है।
आप बताइए कि क्या गजब का सोचा होगा आदमी ने कि शुरू और अंत शब्द को एक ही संदर्भ और एक ही घटना के लिए प्रयोग कर दिया जाए। ये लिख के अनुराग कश्यप ने स्वयं को चूम लिया होगा आईने के सामने खड़े होकर कि आहा हा, क्या लिख दिया है मैंने, यह शुरू हो गया और यही अंत है। छद्म बुद्धिजीवी ब्रीड की यही विशेषता है कि वो तालिबान का नाम नहीं लेते और गोली तक को लानते भेज देते हैं। उससे भी विशिष्ट प्रजाति इन लपड़ झंडुओं की होती है जो कहते हैं कि वाह रवीश जी, ये तो कविता ही कह दी आपने, क्या शब्द विन्यास है आपका, कितना दर्द है आपके वाक्य में, आपके हाथ चूमने का मन कर रहा है। शब्दों से खेलना, अपने वैचारिक खोखलेपन पर तीन कोट पुट्टी, फिर प्राइमर और फिर पेंट चढ़ाने की कला लिब्रांडू ब्रीड अपने गुणसूत्रों में पिरोए पैदा होती है या फिर जेएनयू जैसी जगहों पे मोटा वाला इंजेक्शन जो है डाला जाता है। आप यह सोचिए कि जिस दृश्य के लिए शिकायत की गई उसमें एक स्त्री अपने गर्भपात के बाद उसी भ्रूण को खाती हुई दिखाई गई। इस दृश्य की कथानक को आगे ले जाने में या उस पर कोई प्रभाव छोड़ने में कोई आवश्यकता नहीं दिखती। आप सोचिए उन स्त्रियों का, उन लड़कियों के बारे में जो गर्भपात के बुरे अनुभव से गुजरती हैं। अगर आपके जान पहचान में किसी के साथ ऐसे हादसे हुए हों तो आप उन्हें हादसे से पहले और बाद में देखिए, वो किस तरह की मानसिक और शारीरिक आघात से उभरती हैं, ये हम और आप जानते हैं। ये वामपंथी तो बड़े नारीवादी बने फिरते हैं ना, फेमिनिज्म के नाम पे सेमिनार और लेखों में कोई कमी नहीं रखते। ये बताते हैं कि हर बात में पितृसत्ता और किसी लड़की को अगर आपने टिकटॉक बनाने पर कुछ कह दिया तो आप उसके आत्मविश्वास पर हमला कर रहे हैं। हर बात को किसी ट्रॉमा से जोड़ दिया जाता है कि तुम मर्द क्या जानो कि पीड़ा क्या होती है। लेकिन इस तरह का चित्रण जो मानवीय संवेदनहीनता की पराकाष्ठा है, उसे बस दिखाने के लिए दिखा दिया है। ऐसी लड़कियों को वो दृश्य क्या वापस बुरे समय की याद नहीं दिलाएगा? क्या वो एक ट्रिगर पॉइंट नहीं बनेगा जहां वो वापस अवसाद में, डिप्रेशन में चली जाए अपने उस बच्चे की याद में? और हाँ, क्या हमने देखा नहीं है कि कैसे सॉफ्ट पॉर्न इन प्लेटफॉर्म्स के माध्यम से बच्चों के हाथों में पहुंच रहा है? फिर यही अंत है या सुखद शुरुआत, वो तो समाज तय करेगा। क्रिएटिव लिबर्टी के नाम पे हमने पिछले दो सालों में बहुत गंदगी झेल ली। इन लोगों का पूरा गैंग अब क्रिएटिविटी पर कम और इस तरह की बेहूदगी पर ज़्यादा आश्रित दिखता है अपने प्रचार के लिए। बेहतर यही है कि हर ज़िले में ऐसे लोगों पर कानून के दायरे में मामले दर्ज होने के साथ-साथ भीड़ बनाकर इनके निर्माता निर्देशकों के घरों को घेरा जाए और संवैधानिक तरीके से, जैसे शाहीन बाग में हो रहा था, वैसे ही इनके साथ किया जाए। अगली खबर में असम और मिजोरम के पुलिस के बीच फायरिंग हुई और असम पुलिस के छह जवान मारे गए, दर्जनों घायल हुए। ट्विटर पर असम के मुख्यमंत्री हिमंता बिस्वा शर्मा और मिजोरम के जोरामथंगा ने लगातार एक दूसरे पर आरोप लगाए कि उनकी सीमा में घुस रहे हैं दू-, दूसरे तरफ के लोग। इसी चक्कर में दोनों राज्यों की पुलिस आमने सामने आ गई और 26 जुलाई को गोलीबारी में यह दुर्भाग्यपूर्ण घटना घटी। दोनों राज्यों में सीमा का विवाद पुराना मुद्दा है। वैसे असम का अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, नागालैंड और मेघालय के साथ भी सीमा विवाद है। पिछले साल अक्टूबर में भी यह विवाद मिजोरम वाला बहुत बड़ा रूप लेकर आया था। हालांकि पिछले सात सालों से देश में आंतरिक समस्याएं न तो कश्मीर से आ रही हैं, न ही हैदराबाद से, न ही अन्य वैसी जगहों से। नक्सलियों पर सरकार ने गजब का काम किया और उसकी बोलती बंद है। इससे इनकार नहीं है कि बीच बीच में एक दो दुर्घटनाएं हुई हैं, लेकिन रेड कॉरिडोर बहुत हद तक सिमट चुका है। ऐसे में फंडिंग की कमी से जूझते वामपंथी देश को तोड़ने के लिए इस तरह के हथकंडे भी अपनाते हैं, जहां वैसी बातों को तूल दी जाती है जिसका धरातली वास्तविकता से बहुत लेना देना नहीं है। यहाँ लगातार इस बात पर बल देने के कुत्सित प्रयास चल रहे हैं कि मोदी के हाथ में कुछ नहीं है, उधर चीन डरा रहा है, एक तरफ पाकिस्तान डरा रहा है और बाकी कसर छोटे राज्यों ने पूरी कर दी। नैरेटिव यह बनाया जा रहा है कि मोदी न तो आंतरिक सुरक्षा के मामले में कुछ कर रहा है, न बाह्य, सब बर्बाद हो चुका है। इसमें दो राय नहीं है कि जो हुआ वह अनुचित है, लेकिन कुछ लोगों ने इसको लेकर जो बोला और लिखा है वह उनकी नीयत पर प्रश्न चिन्ह खड़े करता है। कुछ पत्रकार हैं जो आजकल खांसते भी हैं तो जमीर बेचकर खरीदा हुआ अवार्ड मुंह से निकल जाता है। उन्होंने अपनी खुमारी में कह दिया कि तीन घंटे तक तो दो मुख्यमंत्री ट्विटर पर लड़ते रहे और उधर देश के गृह मंत्री को कोई मतलब ही नहीं था। Ravish Kumar की समस्या यह है कि उनको लगता है कि जब अमित शाह ने किसी से बात किया और उन्हें कॉन्फ्रेंस कॉल पर लिया ही नहीं तो ये बात तो हुई नहीं। रवीश जी यह भी सोचते हैं कि अगर हिमंता बिस्वा शर्मा स्वयं ही यह बयान दे रहे हैं कि अमित शाह उनसे और जोरामथंगा जी से लगातार फोन पर बात कर रहे थे, तो यह बात रवीश को हिमंता फोन करके ही बता सकते थे, लेकिन नहीं बताया तो उन्होंने प्राइम टाइम में लोगों को बता दिया कि होम मिनिस्टर सो रहा है और दो राज्यों में आग लग गई। वामपंथी ऐसे सड़े हुए शुक्राणु और अंडाणु के निषेचन से पैदा होते हैं, जहां वो इस मानसिकता से नियंत्रित होते हैं कि सरकारों की जवाबदेही है कि उन्हें निजी तौर पर फोन करके बताएं कि क्या चल रहा है। ठीक है कि अमित शाह ने मुख्यमंत्रियों से बात की, लेकिन जब रवीश को फोन नहीं किया तो क्या फायदा? क्या देश का गृह मंत्री इतना व्यस्त रहता है कि रवीश जी को एक बार फोन नहीं कर सकता कि सर स्थिति नियंत्रण में है, अगर आपने शाम का स्क्रिप्ट लिख लिया है तो अपडेट कर लीजिएगा। यहाँ वामपंथी बेचारा यह सोचकर मुंह मलिन किए बैठा है कि मीडिया में एंकर हैं तो उसका कोई भौकाल तो होना चाहिए ना, कि ऐसी घटना हो तो कम से कम मोदी जी या अमित शाह उन्हें बता दें कि चल क्या रहा है। बाकी किसी पर आज के दौर पे कोई क्यों विश्वास कर लेगा। मोदी सरकार ने पिछले सात सालों में पूर्वोत्तर के लिए जितना विकास कार्य किया, जितनी बार वहां गए, जितने असंभव से मुद्दे सुलझाए, उतना आज तक की सारी सरकारों को मिलाकर नहीं किया गया था। पूर्वोत्तर के राज्यों को एक सौतेलापन लगातार झेलना पड़ा है और इसी कारण बाकी के राज्यों में उनके प्रति भेदभाव को बढ़ावा मिलता रहा। महाभारत की चित्रांगदा से लेकर अहोम साम्राज्य के गौरवशाली इतिहास, लचित बोरफुकान, रानी गाइदिनलियू से लेकर शूरवीर पसलथा, ताजी मिदरन, हेम बरुआ और अनेक महान विभूतियों से भरे इस प्रदेश को मुख्य धारा में जोड़ने का काम मोदी सरकार ने किया है। वह मीडिया में उसकी कवरेज को लेकर दिखता है। अब आम आदमी भी इनके नाम जानते हैं, वरना पूर्वोत्तर को लेकर मीडिया में या तो घुसपैठ की खबरें दिखती थी या असम में आई बाढ़ की सालाना तस्वीर या फिर कोई आंदोलन कहीं चला और कुछ लोग मर गए हों तो हाशिए पर एक पतली सी खबर दिखती थी। चाहे विमान उतरने की पट्टियां बनवानी हो, पुल बनवाने हो या आदिवासी लोगों की जनजातीय पहचानों को शिरोधारी करना हो, नरेंद्र मोदी ने पूर्वोत्तर के सात बहनों और एक भाई वाले क्षेत्र को जिस अपनत्व से स्वीकारा है उसका कोई समानांतर नहीं दिखता।
वहीं 55 साल पहले इसी असम मिजोरम विवाद को सुलझाने के लिए इंदिरा गांधी ने आइजॉल पर भारतीय वायुसेना के विमानों से बम वर्षा करवाई थी। चाहे नागा शांति समझौता हो या फिर मणिपुर में छोटे छोटे समूहों के हिंसक आंदोलन, इस सरकार ने बातचीत के रास्ते से हर समस्या को सुलझाने की कोशिश की है और बम वहां बरसाए जहां मनमोहन सिंह के आदेश की प्रतीक्षा में खड़ी वायुसेना मुंबई हमलों के बाद चुप रही थी। ये पूरा नैरेटिव सिर्फ भारत को तोड़ने की इच्छा रखने वाली शक्तियों की साजिश है। ये चाहते हैं कि पूर्वोत्तर में हो रहे शांति प्रयासों को क्षति पहुंचे और सरकार कुछ ऐसा कदम उठाए जिससे कि फॉल्ट लाइंस और भी गहरे होते चले जाए। लेकिन मोदी, अमित शाह और डोभाल की तिकड़ी ऐसा होने नहीं देगी, क्योंकि उन्हें सीमावर्ती राज्यों की अहमियत पता है। वहीं अन्य खबर में राज कुंद्रा जी की अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में पिंक कलर के पंख लग रहे थे कि पुलिस ने जो है पकड़ लिया उनको। मीडिया में रिपोर्ट चली कि कुंद्रा जी सॉफ्ट पॉर्न बनाकर बेचते थे और करोड़ों का धंधा चल रहा था, जिसमें बॉलीवुड की तरफ रुख करने वाली लड़कियों को शिकार बनाया जाता था। इस पर पॉर्न की गुणवत्ता नापने वाले मिका सिंह ने कहा है कि उन्होंने वो ऐप देखा है, लेकिन कुछ खास है नहीं उसमें। जो लोग मिका जी को सही व्यक्ति मानते हैं वो तो उनकी बात मान लेंगे, लेकिन जब आप थोड़ा रिसर्चोन्मुखी हों तो आपको पता चलेगा किसी को जापानी पसंद है तो किसी को अमेरिकन, किसी को ब्लॉन्ड तो किसी को रेड हेड। माह लाइफ माह रूल टाइप का मसला होता है ऐसे मामलों में। मैंने निजी शोध में यह पाया है कि हर व्यक्ति की अलग पसंद होती है। मीका जी को अपने मतलब की कैटेगरी नहीं मिली तो वो निराश हुए होंगे कि कुंद्रा ने तो ख्वाब बड़े दिखाए थे, ये तो एकदम लुल्लू टाइप का निकला। इसलिए मैं आपसे कहूँगा कि आप श्री मीका जी की बातों में ना आए। खैर, मामला जब तूल पकड़ चुका था तो इसमें शिल्पा शेट्टी जी भी आ गई कि मैं योग सिखाती रही और पति भोग। मीडिया में छप गया कि शिल्पा जी और कुंद्रा जी में बहुत कहा सुनी हो गई। कई बार पत्रकार लोग यह भी करते हैं कि अपने मन में जो बातें आती हैं वो लिख देते हैं कि कोई चेक तो करता नहीं, तो वो जो है बाय डिफॉल्ट ऐसे काम करते हैं। पिछली स्टोरी में आपने देखा कि अमित शाह ने चार बार हिमंता जी को फोन किया, लेकिन रवीश जी ने लिखा कि नहीं किया, क्योंकि रवीश जी अब सत्य और झूठ से परे जा चुके हैं। उसी तरह कई बार लोग ऐसी बातें लिख देते हैं कि संदर्भ को देखते हुए जिसका नाम लिया गया वो इनकार नहीं कर सकता। जैसे कि योगी जी के जन्मदिन पर मोदी जी ने उन्हें फोन करके बधाई दी। ट्वीट किया होता तो दिख जाता, वेरीफाई कर सकते हैं, लेकिन फोन पर बधाई दी वाली खबर को क्या मोदी जी कहेंगे कि नहीं भाई मैंने तो नहीं दिया, आपने अपने मन से लिख दिया, ऐसा मत कीजिए। लेकिन पत्रकार बंधु बिला नागा लगातार ऐसी सुंदर और मनभावन खबरें छापते रहते हैं। वैसे उन्होंने लिख दिया कि पति पत्नी में बाता बाती हो गई, जोर से झगड़ा हो गया। क्या आप शिल्पा शेट्टी यह कहेंगे कि नहीं मेरी कोई लड़ाई नहीं हुई, क्योंकि पति अगर पॉर्न शूट कर रहा हो और पत्नी लड़ाई ना करे तब समस्या है। यूं तो मैं सिंगल हूं, लेकिन पति पत्नियों पर मेरा शोध कई बड़ी पत्रिकाओं में छप चुका है। और हाँ, ऑल्ट न्यूज वाले भी इस पर फैक्ट चेक नहीं कर पाएंगे कि नहीं शिल्पा और राज के बीच नहीं हुई लड़ाई, दोनों देते हैं एक दूसरे पर जान। वैसे चाहें तो ऑल्ट न्यूज दोनों में सुलह करवा सकते हैं, जिसे दुनिया पॉर्न कह रही है वो तो मेडिकल कॉलेज ऑफ खगड़िया की एनाटॉमी प्रशिक्षण प्रयोगशाला है और राज कुंद्रा जी पेशेवर डॉक्टर हैं। गंजा और पंचर पुत्र ऐसे ही कमाल के फैक्ट चेक करते हुए कई बार देखे गए।
असंभव तो इनके लिए कुछ भी नहीं है। खैर, राज कुंद्रा जी के साथ एक अभियुक्त और हैं, तनवीर हाशमी। उन्होंने स्पष्टीकरण बाद में दिया कि वो तो बस नंगापन शूट कर रहे थे, वो पॉर्न नहीं कहा जा सकता। उन्होंने कहा कि उनकी 20-25 मिनट की फिल्में होती थी जिसमें नग्नता शूट की जाती थी, लेकिन लॉजिकली आप देखें तो उसे पॉर्न नहीं कह सकते। मैं अभी तक यही सोचकर चल रहा था कि राज कुंद्रा झूठ बोल रहा है, पक्का पॉर्न बना रहा होगा। लेकिन तनवीर भाई ने अपने बयान में जब लॉजिकली शब्द का प्रयोग करके मुझे पुनरावलोकन के लिए विवश कर दिया। भाई ने जो कहा लॉजिकली सही बात है, क्योंकि आप जो पीते हैं वो पानी थोड़े है, वो तो वाटर है। हम जो पहनते हैं वो लॉजिकली अगर देखें तो कपड़ा नहीं कपास है। जैसे कपिल देव जी कमेंट्री में कई बार जज्बाती होकर कह देते हैं कि यहाँ अंतिम गेंद पर दो रन ले लेना मुश्किल तो नहीं, लेकिन कठिन जरूर है। शिल्पा जी ने भी कहा कि ये तो बस इरोटिका है, इसे आप पॉर्न नहीं कह सकते। अब शिल्पा जी ने कहा है तो सही कहा होगा। देखिए, बड़े हो जाने पर सामान्य बातें भी आप बुद्धिजीवियों की तरह कर सकते हैं। जैसे कि सामान्य व्यक्ति यह कहेगा कि दूध पीना चाहिए, लेकिन बड़ा आदमी से जटिल बना देगा ताकि आपको फील हो कि सामने वाला कुछ वैज्ञानिक बात बोल गया। वो आपको दूध की रासायनिक संरचना बताते हुए कहेगा कि अजीत जी देखिए, दूध पीना तो मान लीजिए कि ठीक है, लेकिन डबल टोन मिल्क जो होता है, यहाँ पर आदमी दूध को मिल्क बोलकर आप पर प्रभाव छोड़ चुका है, उसमें फैट कंटेंट लगभग डेढ़ परसेंट होता है। फैट कंटेंट सुनकर आपके मुंह से झाग फेंक देगा और आप और ध्यान से सुनेंगे। इसमें कैलोरीज जो हैं वो भी कम होती है, हार्ट के लिए सही रहता है। इतना बोलकर आदमी कोई तीसरी बात करने लगेगा कि इजराइल ने जो आयरन डोम बनाया अजीत जी, वो इस तरह से काम करता है, दूध से मिल्क और फिर इजराइल तक पहुंचने वाले लोगों को शास्त्रों में उत्तम बताया गया। वो इजराइल पर इतनी सहजता से स्विच मारता है कि आप दूध की वैज्ञानिकता नापते रहेंगे और ये भी सोचेंगे यार कितना जानकार आदमी है, मतलब कोई घमंड भी नहीं है इसको देखो। वैसे शिल्पा जी ने कभी भी पॉर्न और इरोटिका के अंतर पहचानने पर घमंड नहीं किया। वो कहने को बस इतना ही कह सकती थी कि मेरा पति निर्दोष है। बड़े लोगों का इतना कह देना भी चल जाता है, क्योंकि फिर मीडिया में छप जाता है कि कैसे शिल्पा जी ने ट्रोलों का मुंह बंद कर दिया। लेकिन जब पति स्वयं ही पति स्वयं ही बहुत लोगों से बहुत कुछ बंद करवा रहा हो तो ये वाला तो जमेगा नहीं। शिल्पा जी ने सिर्फ निर्दोष शब्द पर ही फोकस नहीं किया, बल्कि इरोटिका और पॉर्न भी बोला, क्योंकि लोगों को लगता है कि उन्होंने पति का कैमरा वर्क या डायरेक्शन नहीं देखा है। फिर एंटरटेनमेंट बीट वाले पत्रकार सूत्रों के हवाले से यह चला सकते थे, पत्नी को पता ही नहीं है कि पति क्या काम करता है। दोनों में तकरार की खबरें चल जाती और बाद में पता चलता है कि सही में दोनों ये खबर पढ़ पढ़कर एक दूसरे को तलाक दे चुके हैं। लेकिन नहीं, शिल्पा जी ने बताया कि she knows, उन्हें पता है कि क्या हो रहा है। शिल्पा जी ने एक और बात कही जो मेरे दिल को एकदम टच कर गई। उन्होंने रोते हुए कहा, रोते हुए कोई भी कुछ कहती है तो मैं जो है पिघल जाता हूँ, आप तो मेरा नेचर जानते हैं। उन्होंने रोते हुए कहा कि उनकी वजह से उनकी नई फिल्म हंगामा द्वितीय पर कोई नकारात्मक प्रभाव नहीं पड़ना चाहिए। देखिए, आंसू देखकर पिघलने वाला आदमी संवेदनशील होता है, लेकिन हंगामा द्वितीय का ट्रेलर देखकर जो आदमी पिघल जाए वो च अक्षर से शुरू होने वाला विशेषण का अधिकारी है। देवी जी, वह फिल्म इतनी वाहियात है कि आपको तो पैसे देकर रिलीज करवाना पड़ा होगा, ऐसा माना जा सकता है। अगर ऐसी फिल्म देखने के बाद कोई व्यक्ति मानसिक रूप से अलग व्यवहार नहीं कर रहा हो, सामान्य हो, तो उस पर चीनी वायरस को मारने के लिए बन रहे टीके को पिलाकर देखना चाहिए कि असर होता है कि नहीं। सरकार चाहे तो ऐसे लोगों के लिए पद्मश्री की तर्ज पर कोई और भी श्री दे सकती है। अब बात यह आती है कि कमाऊ पत्नी के होते हुए राज कुंद्रा को भला ऐसी क्या जरूरत आन पड़ी कि वो ये सब शूट करने लगे। मेरी राय यहाँ जरूरी तो नहीं है, लेकिन दे देता हूँ। शिल्पा जी की योग की डीवीडी आती है। राज कुंद्रा पर कानपुर से लेकर चमोली तक के लड़कों ने आरोप लगाए हैं कि वो तो शिल्पा भौजी के पैसों पे पल रहा है। यही बात अरबाज खान को ये लड़के कहा करते थे कि बीबी को भाई की फिल्मों में नचवा कर अपना घर चलाता। आप सोचिए कितना बुरा लगता होगा जब ये लोग ये सब सुनते होंगे। नारी सशक्तिकरण के दौर में कोई अरबाज मुन्नी की बदनामी के जरिए ही पैसा कमा रहा तो क्या बुराई है। खैर, समाज के चार लोग बेकार लोग होते हैं। इसी से बचने के लिए कुंद्रा जी ने सोचा होगा कि पत्नी योग के वीडियो बना रही है तो मैं भोग के बनाऊंगा। वैसे भी पुराने लोगों ने भी कहा है कि जीवन में आहार, मैथुन और निद्रा आवश्यक है। उन्होंने इस क्रूर समाज के तानों के भय से यह कार्य किया और फंस गए। वही समाज आज इन पर हंस रहा है। यह बताता है कि जब आप गिरे और मुरझाए हुए हों तो कोई नहीं पूछता, अगर आप तने रहेंगे तो लोग आपको भाव देंगे। ये बात राज भाई से ज़्यादा और कौन समझ सकता है। वहीं Rahul Gandhi की अगर बात की जाए तो उम्र किसी और पर चढ़ने की और आप ट्रैक्टर पर चढ़ रहे हो तो जनता का इंटरेस्ट जो है जाता रहता है। Rahul Gandhi जी पिछले कई बार से ट्रैक्टर पर चढ़ते हुए पाए गए हैं। बड़े आदमी हैं, लेकिन आईएनएस विराट पर चढ़ने वाले पिता के चमत्कारी पुत्र ट्रैक्टर ही मैनेज कर पाए। राजीव गांधी तो खैर हवाई जहाज पे भी चढ़ जाते थे, लेकिन कभी घमंड नहीं किया। Rahul Gandhi जी पिछली बार ट्रैक्टर पर चढ़े थे तो गद्दे लगवा कर चढ़े थे, इस बार गद्दा नहीं दिखा। कुछ मस्करों ने पूछा कि पिछली बार कोई दर्द था क्या जो इस बार चला गया। एक कांग्रेसी चमचे ने कहा कि दो टके के यूट्यूबर अजीत भारती, हाँ दर्द था Rahul Gandhi जी को, किसानों की खराब हालत का दर्द था उन्हें। मैंने कहा कि दर्द दिलों के कम हो जाते, मैं और तुम गर हम हो जाते। इस पर चमचे ने कहा कि दिल वाला दर्द नहीं था। यह सुनकर आप लोग हंस मत दीजिएगा, क्योंकि आप किसी के यार होंगे तो खुदा को जो है बारिश करवानी पड़ सकती है। बड़े आदमी का वैसे ठीक रहता है, कैसे भी कहीं भी किसी पर भी चढ़ जाओ, कोई भय नहीं, कोई डर नहीं। राहुल बाबा भी चढ़ गए और पता चला कि ट्रैक्टर से संसद जा रहे थे, लेकिन नंबर प्लेट है नहीं। इस पर हमारी महान सरकार ने कहा कि अब तो फंस गए Rahul Gandhi, अब देश का कानून देगा जवाब।
एफआईआर लिखवा दी गई कि राहुल बाबा बिना नंबर प्लेट की गाड़ी चला रहे थे, जो कि गैर कानूनी है। पता नहीं अब राहुल बाबा की सांसदी जाएगी कि उन्हें देश निकाला मिल जाएगा, लेकिन भाजपा की दाद देनी पड़ेगी कि उन्होंने आखिरकार एक गलती तो ढूंढ ही ली है किसान आंदोलन से जुड़े एक नेता की। IT cell में भी नूतन उत्साह का संचार हुआ और उन्होंने गगनभेदी दुदुम भी बजाकर उन्होंने बताया कि सरकार बहादुर कितनी महान है और फलाने जी की इस रचनात्मकता पर एक चालीसा लिखकर गांव में गवाई जाए और रिकॉर्ड करके पुस्तक के रूप में नड्डा जी से उनका विमोचन करवाया जाए। नड्डा जी वैसे भी आजकल विमोचन ही ज़्यादा कर रहे हैं। यूपी में जो करने जा रहे थे वो तो हो नहीं पाया, क्योंकि भाजपा के विधायक जो भी फीडबैक दें, योगी बाबा is टुरू लोब बेबी। फलाने जी को फलाने जी बस इसलिए बोल रहा हूँ ताकि फलाने जी के ऑफिस के चमचों और IT cell के लोगों को पता न चले कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। राहुल बाबा की समस्या यह है कि शाही परिवार में जन्म तो गए, लेकिन देश इसी बीच आगे बढ़ चुका था। राजशाही रहती तो विदूषकों को भी नौकरी दी जाती, लेकिन संवैधानिक लोकतंत्र में Supreme Court की महती कृपा से जितना भी बचा हुआ है, विदूषकों को कोई गुजारा भत्ता मिलता नहीं। खासकर वैसे विदूषकों को कौन भाव देगा जो कभी अपने प्रधानमंत्री का लाया हुआ कानून फाड़ कर फेंक देता है तो कभी दूसरे प्रधानमंत्री से गले लगने लगता है, आंख मारता है वो अलग। मनोवैज्ञानिकों और थिनर का नशा करने वाले लौंडों के एक समूह ने एक सुर में स्वीकारा है कि ऐसी मनोदशा दिखाने वाले लोग अमूमन वो होते हैं जो सुबह ब्रेड पर आयोडेक्स लगाकर खाते हैं। वैसे राहुल बाबा ने बार बार ललकार कर कहा है कि सरकार बहस के लिए संसद में तैयार नहीं हो रही। सरकार जबकि बहस, चर्चा, मारा पीटी से लेकर राज्य सरकारों द्वारा भेजे गए झूठ तक को बिना किसी लज्जा के पढ़ने को तैयार है। राहुल बाबा का वैसे सही है कि संसद वो जाते नहीं, जाते हैं तो प्रश्न पूछते नहीं, प्रश्न पूछते हैं तो कहते हैं कि भूकंप आ जाएगा। कभी सोते मिलते हैं, कभी आंख मारते हुए। सबसे बेकार सांसद होने का तमगा इन्हें और इनकी माताजी को कई बार मिल चुका है। ऐसे में बस कहीं राह चलते कह देते हैं कि वो बहस करना चाहते हैं लेकिन सरकार भाग रही है। सरकार संसद में बैठी हुई है, भाग तो तुम खुद रहे हो। Rahul Gandhi के साथ आइडेंटिटी क्राइसिस हो गई है। पहले के कांग्रेस नेता के पास कुछ का या किसी का नेता बनने का एक सिस्टम हुआ करता था। ये किसान नेता है, ये ब्राह्मण नेता है, ये मुस्लिम नेता, दलित नेता है, व्यापारियों के नेता है। Rahul Gandhi बस नेता है, किसके नेता हैं ये वो आज तक तय नहीं कर पाए। वस्तुतः वो नेता भी है कि नहीं, इस पर भी उन्हें स्वयं संदेह है। अलग अलग कालखंडों में उन्होंने अर्थशास्त्री, समाजशास्त्री, राष्ट्रीय सुरक्षा विशेषज्ञ, महिलाओं को मजा देने के मामलों के जानकार के रूप में स्वयं को स्थापित करने की कोशिश की है। मजा तो वो निस्संदेह बहुत देते हैं, लेकिन महिलाओं तक वो पहुंचता है कि नहीं, यह मैं सुनिश्चित नहीं कर पा रहा हूं। किसानों की बात राहुल बाबा कर रहे हैं, लेकिन अपने गांव से प्रधानी का चुनाव तक न जीत सकने वाले राकेश अपने नाम के आगे टिकैत लगाए घूम रहा है। टिकैत एक सामाजिक ओहदे की तरह है जो समाज अपने नेता को देता है, लेकिन आजकल गांव के प्रधान के बेटे और पोते भी नाम में प्रधान जोड़े घूमने लगे।
वैसे राकेश पैदा ही टिकैत हुए, भले विधायकी का चुनाव लड़ने पर कांग्रेस के समर्थन के बाद भी छठे नंबर पर आए थे, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी को जिताने में अपना बहुत बड़ा हाथ मानते हैं। टिकैत जी बक्कल उतारने से लेकर कई और भी चीजें उतारने की बात कर चुके हैं, लेकिन सरकार को कोई फर्क पड़ नहीं रहा। कोरोना की खबरें अभी सिर्फ महाराष्ट्र और केरल तक सीमित हैं, तो मुख्यधारा की मीडिया को वह दिखाने में कोई रुचि है नहीं। तो टिकैत का शाम का कार्यक्रम जो है चलता रहता है किसान नेता के नाम पे, वो आपको अलग अलग चैनलों पे दिख जाएगा। टिकैत की सारी टिकैती तब निकल गई थी जब उसे लग गया था कि बाबा की पुलिस जो है वो आ रही है और वो उनकी बक्कल उतारेगी। टिकैत जी प्यार में धोखा खाए अल्पवयस्क लड़के की तरह बिलख बिलख कर रोने लगे थे कि अब कहीं रास्ते में उनकी गाड़ी न पलट जाए। जिस आदमी ने एक चुनाव न जीता हो, पुलिस को देखते ही रोने लगता हो, आंसुओं को बेचकर जाटों का नेता बनता हो कि जाट अपने बुजुर्गों को ऐसे रोता नहीं देख सकता, काहे का टिकैत? करोड़ों की जमीन है, बेटी ऑस्ट्रेलिया में सेटल्ड है, खुद एसी वाले कमरे में सोते हुए आंदोलन करता है, मसाजर और पिज्जा का आप लोगों को पता ही है। नए साल पर दारू फ्री में बट रही थी तो अन्नदाताओं का पिकनिक जो है चल रहा है। सरकार सो रही है क्योंकि सरकार को यह समझ में आ ही नहीं रहा कि आंदोलन कैसे रोकना चाहिए। कांग्रेस ऐसे आंदोलनों पर आंसू गैस के गोले, लाठी चार्ज, साधुओं पर फायरिंग और वायुसेना से बमबारी तक से काम लिया उन्होंने, लेकिन भाजपा वाले इस इंतजार में है कि ये लोग खुद को एक्सपोज कर देंगे। अजीत जी, अरे भाई हो गए एक्सपोज, भगाओ इनको यहाँ से जो हर दिन करोड़ों का व्यापारिक नुकसान करवा रहे हैं और तुम्हारी सरकार, तुम्हारी पुलिस, तुम्हारा न्यायालय मुंह ठोकवा जैसे मुंह बिदोर के दांत चियार के देख रहा है। कायदे से Supreme Court के सारे जजों, भारत के गृह मंत्री अमित शाह और दिल्ली पुलिस के कमिश्नर पर भारतीय नागरिकों के मूल अधिकारों के अतिक्रमण का केस चलना चाहिए और इनसे पूछा जाना चाहिए कि यह नौटंकी क्या तब तक बर्दाश्त की जाएगी जब तक दिल्ली के हिंदू विरोधी दंगों की तरह कुछ और न घटित हो जाए। क्या अमित शाह को यह नहीं दिख रहा है कि टिकैत किस तरह के शब्दों का प्रयोग कर रहा है? क्या उसकी हिंसक धमकियां ग्रीक भाषा में जो हमारी पुलिस या न्यायालय को समझ में नहीं आती? आप इस नीच आदमी की धृष्टता देखिए कि लाल किले पर हुए हमले के बाद भी डटा हुआ है और लखनऊ पर सीधे हमले की धमकी दे रहा है कि उसे भी दिल्ली बना देगा। वो तो उधर योगी जी हैं जो खुद बक्कल तारने के लिए बैठे हुए हैं, वरना भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व की निकृष्टता तो यही कहती है कि किसी के भी पास 2000 लोग हैं तो वो ईंट बालू से सड़क पर मकान बनाकर बैठ जाएगा और जब मन करेगा लाल किले पर से तिरंगा फेंक कर अपना कोई झंडा लगा देगा। वहीं दूसरी खबर में Javed Akhtar जी ने पिछले दिनों एक ऐतिहासिक बात बताई कि शाहजहां की परदादी और माँ राजपूतानी थी और 75% रक्त राजपूतों का था उनमें। इसमें बहुत सारे लोग गौरव महसूस करने लगे। पहली बात तो यह है कि यह पूरा तथ्य वैसे ही फर्जी है जैसे कि यह कहना कि शाहजहां ने मुमताज के प्यार में ताजमहल बनवा दिया।
बीवियों को सेक्स दासी और बच्चे जनने की मशीन बनाने वाली ब्रीड प्यार की बातें ना करे तो बेहतर है, क्योंकि उनके 100% खून अपनी रगों में होने का दावा करने वाले तब भी और आज भी लाउड स्पीकर वाली जगहों और धरती चपटी होने के विज्ञान को पढ़ाने वाले कमरों में छोटी बच्चियों के रेप से शुरू करते हैं और बकरियों एवं मुर्गियों तक पहुंचते हैं। रेगिस्तान में ऊंट के पिछवाड़े तक सीढ़ी लगाकर पेशाब पीने वाले लोगों का रक्त धमनियों में लेकर घूमने वाले ताजमहल बनवा देंगे, ऐसा मानना मूर्खता की पराकाष्ठा है। दूसरी बात यह है कि वस्तुतः Javed Akhtar मुगलों को दोगला कह रहे हैं। मुझे लगता है कि 75% वाला तथ्य लाकर जावेद भाई कांग्रेस के द्वारा महान बनाए गए दोगलों, सॉरी मतलब मुगलों को गलत प्रकाश में दिखा रहे हैं। हम लोग तो हमेशा से कहते रहे क्योंकि इनके बापों का पता नहीं है कि किसने किसको पैदा किया, इसलिए कांग्रेस सरकारों ने एनसीईआरटी की किताबों से लेकर साबुन के विज्ञापन तक बाबर का बेटा हुमायूं, हुमायूं का अकबर रटवाया है। यह रटवाना जरूरी है क्योंकि हो सकता है कि जिस परंपरा का निर्वहन आज भी ऐसे परिवारों में हो रहा है कि बीवी को कभी ससुर के साथ सुला देते हैं, कभी देवर के साथ, और कोई नहीं मिला तो मौलवी जी कहते हैं दिल पर पत्थर रखकर ये निकाह हलाला की रस्म मैं ही पूरी करूंगा। उस परंपरा के शीर्ष पर बैठे लोग अपने ही बापों की संतानें होंगे, ये तो संदिग्ध लगता है। खैर, पूरा जीवन जब हॉलीवुड की फिल्मों के कथानक चोरी करने और भारतीयकरण करके बॉलीवुड में झंडे गाड़ने पर टिका हो तो जोधा अकबर फिल्म को इतिहास मान लेते हैं लोग। Javed Akhtar कल को यह भी कह सकते हैं कि अजीमो शान शहंशाह गाना एक लोकगीत है जो अकबर के दरबार में हर दिन गाया जाता था। सुअर से भी बुरी शक्ल लेकर पैदा हुए बादशाह को आप कितना भी माइकल एंजेलो का डेविड बनाकर दिखाइए, वो रहेगा वही एक रेगिस्तानी सभ्यता की दोगली पैदाइश जो कुरूप और बर्बर था। Javed Akhtar जी साबित क्या करना चाहते हैं? किस परखनली में खून लेकर Javed Akhtar ने तय किया कि 75% राजपूतों का है? राजपूतों का खून होता तो उसी के खानदान में पैदा हुए औरंगजेब तक ने हजारों मंदिरों को गिराया नहीं होता। विदेशी आक्रांताओं की बर्बरता को दीने लहसुन लिख देना, उनके द्वारा किए गए बलात्कारों को 75% प्रेम कह देना, उनके द्वारा जलाई गई बस्तियों को पुनरुत्थान कह देना और उनके द्वारा काटे गए हिंदू पुरुषों को महान योद्धा के गौरवशाली कृत्य कहकर स्थापित करना, उनके मंदिर तोड़कर आंटू झांटू गुंबदों वाली इमारतों को स्थापत्य कला का अद्वितीय उदाहरण कहना, यह दशकों तक चलता रहा, अब नहीं चलेगा। बलात्कारी थे, अनेक बापों की नीच पैदाइश थे, लुटेरे थे, बर्बर असभ्य थे और भारत आकर परिस्थिति और दुर्भाग्यवश टिक गए। अब परिस्थिति भी बदली है, भाग्य भी, इसलिए पहले बाबरी ली, आगे मथुरा और काशी लेंगे। फिर उन तीस हजार मंदिरों को हमारी आने वाली पीढ़ियां मुक्त करवाएंगी जो मस्जिदों के भीतर या नीचे कैद पड़ी हैं। जावेद भाई तब तक ट्वीट करने के लिए बचे रहें, ऐसी मेरी मनोकामना है। जय श्री राम। ताज़ा खबर यह है कि पाकिस्तान अधिकृत कश्मीर में चुनाव हो गए हैं और भारत सरकार ने कई सालों से प्रयोग में लाए जा रहे वाक्य को दोबारा पोस्ट करके अपना बयान जारी कर दिया है। मीडिया में लिखा गया कि POK में चुनाव पर भारत की दो टूक।
किसी मस्खरे ने व्हाट्सएप पर प्रतिक्रिया देते हुए लिखा कि ये अश्लील शब्द के ये दो टूक और चार टूक ही करते रहेंगे। उम्मीद है कि भारत का विदेश मंत्रालय और रक्षा मंत्रालय मेरा यह वीडियो देख रहे होंगे और नवयुवकों की मनोदशा देखते हुए बलूचिस्तान, सिंध आदि को हटाकर कम से कम चार टूक तो ले ही जाए। वैसे भी सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक के बाद अब भूमिगत स्ट्राइक ही बचा है करने को। इस साल कुछ हुआ भी नहीं और पाँच अगस्त आ रहा है। हम लोग हर साल आठ नवंबर को ही मोदी जी का मुंह ताकते रहते हैं कि नोटबंदी ना सही, हम सिंगल लड़कों को कोई बंदी ही दिला दीजिए, लेकिन ये निष्ठुर प्रधानमंत्री वो भी नहीं कर रहा है। बहरहाल पाँच अगस्त को बलूचिस्तान अलग हो जाए तो बड़ा आनंद आए और Imran Khan को यॉर्कर मारा जाए। Imran Khan ने हाथ की मोटी नस में, इस वाले में सात बजे वाला सिरिंज मारने के बाद तुरंत कहा है कि तालिबान के लोग आम लोगों की तरह हैं। हाँ, झोपड़ी के आम लोगों की तरह किसने कहा कि उनके सींग और पूंछ होती है? इमरान का यह कहना कि तालिबान आम लोग हैं, लड़ाके या आतंकी नहीं, ये तो वैसी ही बात हो गई कि राज कुंद्रा के तनवीर भाई ने कहा कि हम न्यूडिटी शूट करते हैं, पॉर्न नहीं। मतलब वो लोगों को मार रहे हैं, हाथ में ए के सैंतालीस है लेकिन आतंकी नहीं। गरीबी में घोड़े की लीद सुखाकर जॉइंट बनाकर फूकने से ऐसी मानसिक विकृतियां जो है सामान्य है, ऐसा मनोचिकित्सक मुझसे निजी तौर पे कहते पाए गए। तालिबान को मानवतावादी तो हमारी टू बी एच के पत्रकार, कोठे पर बैठने वाली बाई पत्रकार और बालों की जगह सर पर कुछ और लिए घूमने वाले पत्रकारों एवं उनके गैंग ने बनाया ही था। देखो, तालिबान ने Danish Siddiqui की बात पर मानवता दिखाई, संवेदना जाहिर की और दुखी हुई, लेकिन ये मोदी एक ट्वीट तक नहीं कर रहा। उसके बाद लानतों की मिसाइल दागी गई उस गोली और बंदूक की तरफ जिसने लाशों की तस्वीरों से घर चलाने वाले कुख्यात दानिश को मारा था। अब खबर यह आ रही कि दो चार लानतें शायद चाकुओं को भी भेजना चाहिए था रवीश जी को। बात यह है कि दानिश जी लाशों की खोज में स्पिन बुल्डक क्षेत्र में तीन चार अफगान सैनिकों के साथ जा रहे थे कि तालिबान के कुछ मानवाधिकार संगठन के लोगों ने चाकुओं से मानवाधिकारों की बात कर दी। ये लोग घायल हो गए तो उन्हें पास की मस्जिद में प्राथमिक चिकित्सा के लिए ले जाया गया। तालिबान मानवाधिकार समूह को पता चला कि कोई पत्रकार है तो उन्होंने मस्जिद पर मानवाधिकारों के सूत्रों को गोलियों में बांध के हमला किया। इसी गोली को रवीश जी ने पर्सनल एसएमएस से लानत भेजी थी। इसी हमले के बीच पता चला कि दानिश भाई पत्रकार ही नहीं, भारत के पत्रकार हैं, तो उन्होंने कहा कि मानवाधिकारों के गहन प्रयोग की बात तो बनती है यहाँ पे। फिर उन्होंने गाड़ियों से उसे रौंदा, ऐसा अफगान कमांडर बिलाल अहमद ने इंडिया टुडे से बात करते हुए बताया। वॉशिंगटन एग्जामिनर नामक अखबार में उसके एक रिपोर्टर ने कहा है कि मस्जिद से दानिश को जिंदा था जब वो खींचा गया, उससे पूछा गया कि वो कहाँ का है और फिर उसके सर पर गोलियां दागी गई। बाद में दूसरे लोगों के अनुसार तालिबान ने अपनी भारत घृणा दिखाते हुए उसके शरीर को बुरी तरह से कुचला और क्षत विक्षत किया। माइकल रूबिन ने लिखा है कि मीडिया ने जिस तरह से एक पत्रकार की निर्मम हत्या को तालिबान की गोलीबारी में मारा गया कहकर व्हाइट वॉश किया है, वो बहुत ही बुरा है। आप ये सोचिए कि मीडिया को मोदी के ट्वीट नहीं करने पर किस तरह की चुल्ल मची होगी कि उसके लिए तालिबान तक सहृदय और संवेदनशील दिखने लगा।
आप सोचिए कि जिस परिवार के पास उसके बेटे की क्षत विक्षत लाश आई हो, जो स्वयं को दानिश का मित्र बताते हो, जो स्वयं को दानिश की तस्वीरों और कार्यों का फैन प्रशंसक बताते हैं, वो मोदी घृणा में कितना गिरे होंगे कि अपने कथित मित्र की नृशंस हत्या पर हत्यारे का नाम लेने की जगह इस बात पर चिंतित हैं मोदी ने ट्वीट नहीं किया। भाई ऐसा है कि मोदी तो शबाना आजमी और चोर तबरेज के लिए ट्वीट करता है। ट्वीट तो उसने न बंगाल पे किया न पालघर पे। दानिश एक घटिया पत्रकार था और कायरों की तरह शवों और बिलखते परिजनों की तस्वीर बेचकर पेट पालता था। उसे प्रधानमंत्री अपनी संवेदना क्यों भेजेंगे? प्रश्न यह है कि तुम्हारी संवेदना कहाँ है? तुम्हारे लिए अगर एक ट्वीट की अनुपस्थिति में मोदी की मुस्लिम घृणा दिखने लगती है और तालिबान की गोलियों, उनके चाकुओं, उनकी गाड़ी के टायरों के निशानों से आच्छादित लाश में तालिबान की घृणा नहीं दिखती है, तो समस्या तुम में है, मोदी में नहीं। दोस्तों, ये नया फॉर्मेट आपको कैसा लगा आप यह कमेंट के माध्यम से अवश्य बताएं। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दूसरे लोगों से करवाइए। हम आप में से कई लोगों की सुविधा के लिए एक नया चैनल भी बना रहे हैं जहां लंबे वीडियो के छोटे-छोटे क्लिप शेयर किए जाएंगे। उम्मीद है कि आपका प्रेम हमें वहां पे भी मिलता रहेगा। हम ऑडियो सुनने वाले दर्शकों के लिए भी इस वीडियो को अलग-अलग पॉडकास्ट प्लेटफॉर्म पे लाएंगे। बहुत बहुत आभार आपका जुड़ने के लिए। मिलते हैं नए एपिसोड में।